दोस्तों फाइनली मीवी की एक और Earbuds इंडिया में लॉन्च होने जा रही है, जिसका नाम है Mivi Duopods A650। तो ये जो Earbuds है इंडिया में 16 मई को जो है लॉन्च होने वाली है और ये जो Earbuds है एक हज़ार दो सौ निन्यानवे रुपये में लॉन्च होने वाली है। तो ये जो Earbuds है, इस Earbuds में कौन-कौन से फीचर्स दिए गए हैं और आपको यह Earbuds परचेस करना चाहिए कि नहीं, इस वीडियो में हम इसी बारे में बात करने वाले हैं। तो वीडियो को देखते रहिए और चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि ऐसे ही यूज़फुल वीडियो हमेशा देखने को मिलता रहे। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर अभी इस Earbuds के फीचर्स जो है शो नहीं हो रहे हैं। यहाँ पर केवल इस Earbuds का Launch Date और प्राइस जो है केवल शो हो रहा है। तो यहाँ पर अभी इस Earbuds के फीचर्स के बारे में बता पाना थोड़ा मुश्किल होगा, क्योंकि अभी तक कंपनी ने इस Earbuds के फीचर्स जो है रिवील नहीं किए हैं। कल 16 मई है और कल ये जो Earbuds है इंडिया में लॉन्च हो जाएगी, उसके बाद इस Earbuds के सारे के सारे फीचर्स जो है रिवील हो जाएंगे। तो अ, आपको अगर इस Earbuds के फीचर्स के बारे में जानना है तो आप गूगल पर जाकर देख सकते हो। एंड मैं आपको केवल यह बताना चाहूँगा कि इस Earbuds को परचेस करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। तो देखो, अगर इस Earbuds में टेन एम एम या इलेवेंथ एम एम या ट्वेल्व एम एम के या फिर थर्टीन एम एम के ड्राइवर्स जो है देखने को मिलते हैं तो आप इस Earbuds को जो है परचेस कर लेना, क्योंकि, अम, इस Earbuds को जिस प्राइस पॉइंट के साथ लॉन्च किया जा रहा है उस प्राइस पॉइंट के हिसाब से अगर इस Earbuds में इलेवेंथ एम एम या ट्वेल्व एम एम के ड्राइवर्स होंगे तो मुझे लगता है ज़्यादा सही होगा। एंड, अ, जब इस Earbuds के कल सारे के सारे फीचर्स रिवील हो जाएंगे तो उसके बाद हम आपको सही से बता पाएंगे कि इस Earbuds को परचेस करना चाहिए कि नहीं, लेकिन तब तक आप जो है थोड़ा सा इंतज़ार कर सकते हो। यहाँ पर अगर आप इस Earbuds को लेने के बारे में सोच रहे हो तो ले भी सकते हो, क्योंकि इस Earbuds को जिस प्राइस पॉइंट के साथ लॉन्च किया जा रहा है उस प्राइस पॉइंट के हिसाब से मुझे लगता है कि इस Earbuds में काफ़ी अच्छे अच्छे फीचर्स जो है देखने को मिलने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपको इस Earbuds का प्राइस कैसा लगा कमेंट करके बताइए, और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि ऐसे ही यूज़फुल वीडियो हमेशा देखने को मिलता रहे। तो ये था इस वीडियो में, मिलते हैं किसी।